अगर आपके बाल बहुत ज़्यादा ड्राई हो गए हैं, टूट रहे हैं, झड़ रहे हैं, बहुत सारे नुस्खे आपने ट्राई किए हैं बट आपको बहुत बेटर रिजल्ट नहीं मिल पा रहा है तो आज का जो ये नुस्खा मैं लेकर आई हूँ ना, वो सिर्फ़ और सिर्फ आपके लिए है। अगर आप चाहते हैं कि आपके बाल घने, सुंदर और चमकदार दिखे। हेलो एवरीवन, गुड मॉर्निंग। कैसे हो आप सब? आई होप सब अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे और मस्त होंगे। हम सब भी ठीक है। तो आज का जो ये सीरम मैं लेकर आई हूँ ना, ये आपके बालों को बनाएगा चमकदार, घने और बिल्कुल अगर आपके बाल झड़ रहे हैं तो उसको ये कम करेगा। मतलब इतने सारे जो ये सीरम मैं बना रही हूँ, इसमें क्वालिटी है ना कि मैं आपको गिनाने बैठूँ तो बहुत लंबी ये वीडियो बन जाएगी। फिर भी मैं आपको बहुत सारे बेनिफिट इसमें बताने वाली हूँ। तो चलिए पहले देख लेते हैं कि सीरम हमें किस तरीके से बनाना है। तो मैंने ना एक चम्मच मेथी दाना और एक चम्मच कलौंजी डाला है। साथ में ये जो प्याज है ना, इसके जो छिलके वगैरह बच जाते हैं तो इसको हमें फेंकना नहीं है, इसको हमें डाल देना है। साथ के साथ मैंने थोड़ा सा यहाँ पे प्याज भी ऐड किया है। साथ के साथ यहाँ पे मैंने डाला है कड़ी पत्ता, चार से सात आठ कड़ी पत्ता मैंने ऐड किया है और यहाँ पे डाल दिया है मैंने पानी। सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करना है और अब हम इसे रख देंगे गैस पर पकने के लिए। ये जो मैजिकल सीरम है ना, ये आपके बालों को बहुत ही बेनिफिट देने वाला है। तो इसका क्या क्या बेनिफिट है वो मैं आपको बता रही हूँ। तो सबसे पहले जो हमने इसमें डाला है मेथी दाना, ये हमारे बालों को ना बहुत ज़्यादा बेनिफिट देता है। अगर आपके बाल टूट रहे हैं, झड़ रहे हैं, अगर डैंड्रफ की प्रॉब्लम है तो उससे ये हमें छुटकारा दिलाता है। इसमें folic acid, vitamin E, vitamin K और विटामिन सी जैसे पोषक तत्व होते हैं जो हमारे बालों के ग्रोथ में काफ़ी हेल्पफुल होते हैं और ढेर सारी समस्याओं से हमें ये निजात दिलाता है। तो यहाँ पे देखिए मैंने इसे छान लिया है। दस मिनट पकाने के बाद जितना भी इसका क्वालिटी था ना, जितना भी प्याज का रस वगैरह था, सारा चीज़ अच्छे से घुल मिल जाने के बाद इसको हमें छान लेना है। छानने के बाद अब हमें इसमें ऐड करना है एक चम्मच के करीब कैस्टर ऑयल। कैस्टर ऑयल भी हमारे बालों के लिए काफ़ी फ़ायदेमंद होता है। तो चलिए सारी चीज़ों को यहाँ पे मैंने मिक्स कर लिया है और ये बिल्कुल ठंडा नहीं है, हल्का गुनगुना है। इसे मैं डालूँगी स्प्रे बॉटल में और इसे हमें लगाना है अपने बालों पे। आप इसे ना एक हफ्ते भर स्टोर कर सकते हो और आपको इस एप्लीकेशन का बेटर रिजल्ट पाने के लिए आप इसे हफ्ते में ना दो से तीन दिन अप्लाई कर सकते हो। तो देखिए यहाँ पे मैंने बालों को अच्छे से सुलझा लिया है। उसके बाद मैं यहाँ पे क्या कर रही हूँ कि मैंने कॉटन लिया है और अब इस तरह से पार्टीशन करते हुए इसे हमें ना जड़ में लगाना है। जड़ में लगाने के बाद इसे हमें पूरे लेंथ में भी लगाना है, बट पहले हमें इसे जड़ में लगाना है। इसमें जो हमने कलौंजी ऐड किया है ना, ये हमारे बालों में ना इतने अच्छे से कंडीशनिंग का काम करता है ना। अगर आप ओनली फॉर मेथी को लगाओ ना बालों में पेस्ट बनाकर, तो आपको ना कंडीशनर करने की ज़रूरत नहीं है। इतने अच्छे से ये कंडीशनर का वर्क करता है ना, तो बहुत ही अच्छे से साइन लेके आता है हमारे बालों में। अगर इसमें आपके बाल अगर झड़ रहे हैं, अगर आपके बाल ड्राई हो गए हैं तो ये ना बहुत ही अच्छे से आपके बालों को रीग्रोथ करेगा, झड़ने से रोकेगा और हमारे बालों को नेचुरल तरीके से ये काला करता है। तो इस तरह से मैं पूरे पहले स्कैल्प में इसे अप्लाई करूँगी और इसे ना हमें मसाज करना बिल्कुल भी नहीं भूलना है। इसके साथ साथ ना हमें यहाँ पे मसाज भी करना है। कलौंजी को ना हम बालों पर कई तरीके से अप्लाई कर सकते हैं, हेयर सीरम की तरह, हेयर टोनर की तरह, हेयर पैक की तरह। ये ना सफ़ेद बालों को काला करने में भी ये हमारी हेल्प करता है, बाल को घना करता है, मोटा करता है, मज़बूत बनाता है। तो इस तरीके से ये एप्लीकेशन को हमें पूरी तरीके से अप्लाई करना है अपने स्कैल्प से लेकर लेंथ तक। और इसमें जो हमने प्याज डाला है डाला है ना तो प्याज तो खाने के साथ साथ हमें हेल्दी बेनिफिट के साथ साथ हमारे बालों के लिए भी एक वरदान की तरह होता है। ये बालों की हेयर ग्रोथ होने में हमारी हेल्प करता है, बाल सफ़ेद नहीं होने देता है। अगर डैंड्रफ बहुत ज़्यादा हो रहे हैं तो प्याज के रस का आप इस्तेमाल कर सकते हैं। डैंड्रफ को मिटाने के लिए अगर हेयर फॉल हो रहा है तो आप इसको भी ये रोकता है। प्याज में ना एंटीबैक्टीरियल, एंटी फंगल, एंटीऑक्सीडेंट सारे गुण होते हैं जो हमारे बालों को काफ़ी घना, मोटा, मज़बूत बनाता है। ये हमारे जो हेयर स्कैल्प होता है ना, इसको ये काफ़ी अच्छे से रिकवर करता है और इसे ना प्याज के रस को ना हम अगर आ, अपने सर पर अप्लाई करें ना तो ये ब्लड सर्कुलेशन को काफ़ी ज़्यादा मज़बूत बनाता है, जिससे हमारे बाल मज़बूत होते हैं। स्कैल्प को ये हमारे मज़बूत बनाता है, जैसे हमारा जो हेयर ग्रोथ होता है उसमें हेल्प होता है। अगर बहुत ज़्यादा बालों में प्रॉब्लम है तो सारी चीज़ों से ये हमें निजात दिलाता है। तो इस तरह से मैंने पूरे बालों में अप्लाई कर लिया है और अब इसे हमें अच्छे से मसाज देना है। मसाज देने के बाद आप इसे आधे से एक घंटे, डेढ़ घंटे के लिए आप छोड़ दें। उसके बाद आपको एक माइल्ड शैम्पू से हेयर वॉश कर लेना है। उसके बाद मैं आपको दिखाती हूँ हेयर वॉश करने के बाद अपने बालों का रिजल्ट। अगर आप चाहते हैं कि आपके बाल घने, सुंदर, चमकदार दिखे ना, तो ये सॉल्यूशन आप ज़रूर एक बार ट्राई कीजिएगा और कमेंट करके फिर बताइएगा कि कैसा लगा। तो देखिए, मैं यहाँ पे अपने बाल वॉश करके आ चुकी हूँ और मैं आपको दिखा रही हूँ कि ये ना कितने अच्छे से जो हमने इसमें कलौंजी का इस्तेमाल किया है, वो भी कंडीशनिंग का कितने अच्छे से काम किया है। यहाँ पे बाल मेरे कितने साइन दिख रहे हैं। मैंने कोई भी कंडीशनर अलग से अप्लाई नहीं किया है, ओनली फॉर मैंने ये जो सीरम है उसी को अप्लाई किया था। और इसमें जो हमने कैस्टर ऑयल डाला है ना, वो हमारे बालों के लिए बिल्कुल वरदान है, बहुत ही हेल्पफुल रेमेडी है हमारे बालों के ग्रोथ के लिए। तो यहाँ पे देखिए, मैंने हेयर वॉश कर लिया है फ्रेंड्स, और यहाँ पे मैं आपको दिखा रही हूँ बिल्कुल भी बाल मेरे बहुत ही अच्छे से साइन कर रहे हैं, बहुत ही अच्छे से चमकदार बन रहे हैं। तो अगर आप भी चाहते हैं कि आपके बाल लंबे हो, और मुझे ना डेढ़ से दो महीने में बहुत ही बेटर रिजल्ट मिला है, मेरे बाल दो इंच तक बढ़ चुके हैं। मैं आपको कोई वीडियो में ज़रूर दिखाऊंगी। तो चलिए फिर से मिलती हूँ इसी तरह के एक डीआईवाई के साथ। तब तक के लिए tata, bye bye and take care.